दोस्तों, अदानी ग्रुप की बात करें तो अदानी ग्रुप ने लोगों को बहुत ही ज़बरदस्त लॉस भी दिया और पिछले दो तीन दिन में भारी प्रॉफिट भी दिया। जिसने भी निचले लेवल से खरीदारी की उसको बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉफिट हो रहा है इस समय। तो क्या अदानी ग्रुप में आने वाले समय में फिर से एक तेजी का दौर शुरू होगा या अभी भारी गिरावट बाकी है? तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के पूर्व पीएम की तरफ से एक बहुत बड़ा बयान दिया गया है। एक तरह से कहे तो बहुत बड़ा सपोर्ट किया गया है अदानी ग्रुप का। क्या है पूरा मामला जानने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के वकील हरीश साल्वे की तरफ से भी बहुत ही बड़ा बयान दिया गया है हिंडनबर्ग के मामले में। एक तरह से उन्होंने हिंडनबर्ग को पूरी तरह से यहाँ पे एक्सपोज किया है। क्या है मामला उसको भी समझेंगे। लेकिन जो सबसे बड़ी बात यह है कि अदानी ग्रुप इस समय थोड़ा सा आपको मजबूत दिखाई देगा, क्योंकि जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा रिकवर हुई है, इस वजह से थोड़ी हिम्मत भी बनी है। और आप समझ सकते हो कि आने वाले समय में दौर कैसा होगा, ये जानने के लिए हमें एक्सपर्ट की राय लेनी होगी। मार्केट एक्सपर्ट क्या कह रहे हैं, क्या अदानी ग्रुप पे भरोसा किया जा सकता है, क्या इस समय इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, फ्राइडे का दिन अदानी ग्रुप के लिए बहुत ही शानदार रहा। सभी शेयरों में ज़बरदस्त तेजी, जहां पे भी फाइव परसेंट के आसपास का सर्किट था वहां पे सर्किट लग गए। और इसके पीछे वजह रही कि जब राजीव जैन की कंपनी जी क्यू जी ने एक बहुत भारी निवेश किया अदानी ग्रुप के शेयरों में और उन्होंने प्रमोटर के कोटे से शेयर खरीदे और उसके बाद में एकदम से माहौल पूरा बदल गया, क्योंकि ये अमेरिकन कंपनी और इससे पहले हिंडनबर्ग भी अमेरिकन कंपनी जिसने अदानी ग्रुप के ऊपर विश्वास नहीं किया था और उसको बोला था कि ये ओवर वैल्यूड शेयर है। और वैसे वो सारी की सारी वैल्यू भी डाउन हुई और इसी वजह से देखें तो एक माहौल फिर से ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई देने लगा है। अब ये अगर अगर हम शेयरों की बात करें तो अदानी इंटरप्राइजेस में ज़बरदस्त हमने तेजी देखी है। एक तरह से ये पूरा विनर साबित हुआ है। तीन मार्च को 1874 पर स्टॉक आया, 16.60% का बम्पर रिटर्न हमने देखा एक दिन में। और वैसे देखें तो ये स्टॉक डबल हुआ है, निचले लेवल से लगभग 900 तक पहुंच गया था, अब ये 1800 तक पहुंच गया है। और जिसने भी निचले लेवल से खरीदारी की होगी उसको बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर रिटर्न देखने को मिला। अदानी ट्रांसमिशन की बात करें, स्टॉक 744 पर आया, 5% का यहाँ पे अपर सर्किट लगा। अगर हम अदानी पोर्ट्स की बात करें तो अदानी पोर्ट्स यहाँ पे देख सकते हो कि 683 की प्राइस के साथ में 10% का अपर सर्किट लगा है। अदानी विलमेर की बात करें तो स्टॉक 418 पर वापस आ चुका है, यहाँ पर भी आपको 5% का अपर सर्किट लगता हुआ दिखाई देगा। अदानी पावर 169 पर आ चुका है, 5% का यहाँ पर भी अपर सर्किट लगा। अदानी टोटल गैस की बात करें तो स्टॉक 781 के आसपास है, जहाँ पे 5% का अपर सर्किट लगा। अदानी ग्रीन एनर्जी की बात करें तो स्टॉक 561 पर वापस आ चुका है, 5% का अपर सर्किट लगा। अंबुजा सीमेंट 389 पर आ चुका है और यहाँ पर भी हमें 5.02% की तेजी देखने को मिली है।
एसीसी सीमेंट की बात करें, स्टॉक 1890 पर आए और आपको देखने को मिलेगा कि 4.92 परसेंट की तेजी देखने को मिली है। एनडीटीवी 220 रुपये आ चुका है, 5 परसेंट का अपर सर्किट लगा। तो ये तो आप समझ ही सकते हो कि फिर से एक ज़बरदस्त तेजी का दौर शुरू हुआ है। अब इसके बीच में अगर आप देखें, यहाँ पे अदानी एंटरप्राइजेस को लेकर जो एक्सपर्ट की राय कि जल्द ये 2000 वापस हो सकता है। इसके अलावा अदानी पोर्ट्स में भी काफ़ी अच्छी संभावना है और जो अदानी ग्रुप के शेयर है वो आने वाले दो साल में फिर से यहाँ से इस लेवल से दुगना हो सकते हैं। इसी तरह से देखें तो अदानी ग्रीन एनर्जी में भी तेजी आने की संभावना है। इसकी वजह यह है कि पूरी दुनिया ग्रीन एनर्जी की तरफ शिफ्ट हो रही है। अदानी ग्रुप पर इस समय करीब 75 अरब डॉलर का निवेश नया किया जा रहा है। अदानी ट्रांसमिशन का शेयर भी बेहतर वैल्यूएशन पर उपलब्ध है इस समय। अंबुजा सीमेंट पर भी दाव लगाया जा सकता है, यानी जो मार्केट एक्सपर्ट है वो इस समय गिरावट का फायदा उठा के निवेश की सलाह दे रहे हैं। लेकिन इसके बीच में देखें तो एक जो बुरी खबर ये निकल कर आई कि रेटिंग एजेंसी इकरा ने इसकी रेटिंग को डाउन किया है, जिसमें आप देख सकते हो उन्होंने अदानी पोर्ट्स और अदानी टोटल गैस के आउटलुक को बदल दिया है। पहले स्टेबल थी, उसकी रेटिंग को निगेटिव कर दिया है और एक तरह से ये काफ़ी बड़ी जो है टेंशन वाली बात है। उनका कहना है कि भले ही इक्विटी बाजार में तेजी आई हो, लेकिन जो बॉन्ड्स है वो अभी भी निगेटिव ट्रेड कर रहे हैं। यानी जो उन्होंने बॉन्ड्स जारी किए, जो बॉन्ड्स के माध्यम से विदेशों से और इंडिया के बाजार से जो रकम ये जमा करते हैं, वहाँ पे भी बॉन्ड्स अभी भी निगेटिव बने हुए और इस वजह से आने वाले समय में कंपनी को कर्ज लेना मुश्किल हो सकता है। यानी इकरा का कहना है कि फ़िलहाल अब ग्रुप ने कोई भी डिफ़ॉल्ट तो नहीं किया है और आप देखें तो अभी जिसमें इसमें सेबी की तरफ से भी कोई भी इसमें किसी प्रकार की गलती की कोई गुंजाइश नहीं बताई जा रही है, यानी कोई फ्रॉड हुआ नहीं है। ये सेबी की तरफ से अभी तक क्लियरली ये समझ में आ रहा है। लेकिन उसके बावजूद भी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद बॉन्ड्स मार्केट में दबाव देखने को मिला और इस वजह से इकरा ने यहाँ पे थोड़ा सा रेटिंग को निगेटिव कर दिया। लेकिन इसके बीच में एक बहुत बड़ा सपोर्ट मिला है अदानी ग्रुप को। पूर्व ऑस्ट्रेलिया के जो पीएम है उन्होंने अदानी ग्रुप का पूरा सपोर्ट किया है और उनका कहना है कि कि आरोप के बल पे कोई दोषी साबित नहीं हो जाता और जब तक आरोप सिद्ध न हो, जो है इंसान है वो हमेशा बेगुनाह होता है। तो आप देख सकते हो टोनी ने कहा है कि आरोप लगाना आसान होता है, महज किसी आरोप लगाने से चीज़ सत्य नहीं साबित हो सकती। दोष साबित होने तक व्यक्ति पूरी तरह से वह बेगुनाह होता है और ये कानून है। तो यहाँ पे देख सकते हो अदानी ग्रुप के ऊपर ऑस्ट्रेलिया से भरोसा जताया गया है और उनका कहना है कि ये जो भी है जांच हो रही है, जांच के बाद क्या आएगा उसे हमें देखना होगा। मेरी राय है कि अदानी ग्रुप का मैं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में विश्वास जताया और बिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट किया, यानी जो उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में निवेश किया उसकी वजह से ऑस्ट्रेलिया को बहुत सारे जॉब अपॉर्चुनिटी मिली। तो उनका कहना है कि ऑस्ट्रेलिया में बहुत बड़ा योगदान है अदानी ग्रुप का, जिसकी वजह से हमको वहाँ के जॉब मिले और पीएम मोदी जो है ट्वेंटी फोर आवर्स बिजली के लिए प्रयास कर रहे हैं और उसमें ऑस्ट्रेलिया के लिए कोयले का भी बहुत बड़ा योगदान है जिसे अदानी ग्रुप आयात करता है। इसके लिए हमें टैक्स नहीं देना होता है। इसके अलावा जो पूर्व ऑस्ट्रेलिया के पीएम उनका कहना है अदानी ग्रुप केवल कोयला ईंधन ही नहीं, रिन्यूएबल एनर्जी और फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर भी काम कर रहा है। आज के हालात को ध्यान में रखते हैं, इसका सबसे बड़ा जो मिक्स उदाहरण है वो बेहद जरूरी है। भारत में एनर्जी सिक्योरिटी पर फोकस कर रहा है तो ऑस्ट्रेलिया इसमें मदद करने में सप्लाई को सही कर सकता है। इसके अलावा जो है उनका कहना है कि ऑस्ट्रेलिया के तौर पर अडानी ग्रुप की सराहना करता हूँ, उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में जिस तरह से गंभीरता के साथ काम किया वो तारीफ़ काबिल है। जो भी दावे रिपोर्ट में किए गए, जिन डील्स को लेकर बात उठी है, अगर ऐसा कुछ है तो संबंधित अधिकारी इस पर काम करते रहेंगे।
उनका कहना है कि भारत एक ऐसा देश है जो कानून के तहत चलता है और अगर कोई गलती होगी तो उसके ऊपर कार्रवाई भी होगी, लेकिन कुल मिला के अदानी ग्रुप का हम पूरी तरह से सहयोग और सपोर्ट करते हैं। दूसरी तरफ अगर आप देखें, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट हरीश साल्वे ने हिंडनबर्ग की जांच की यहाँ पे मांग की है। तो सीनियर एडवोकेट हरीश साल्वे का कहना है कि जिस तरह से हिंडनबर्ग ने शॉर्ट सेलर के फ़ायदे, अपने खुद के फ़ायदे के लिए जो एक तरह से रिपोर्ट पेश की गई, इसकी जांच होनी चाहिए। और हिंडनबर्ग कोई चैरिटी या मदद करने वाली संस्था नहीं है, वो अपना खुद के फ़ायदे के लिए मिडिल क्लास को नुकसान पहुंचा रहा है। उन्होंने कहा कि अदानी ग्रुप हिंडनबर्ग के मामले की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो छह सदस्यीय कमेटी गठित की गई है, उस कमेटी को ये पता होना चाहिए कि जिन शेयरों की कीमतों को कम करके खूब धन कमाया गया, इसे बाजार में हेरफेर के रूप में माने और ऐसे लोगों को व्यापार से बाहर निकालें और उनके ऊपर एक तरह से प्रतिबंध लगाने की कोशिश करें और उनकी जांच करें। यानी जिसने भी इसमें फ़ायदा उठाया है, यानी एक तरह से जो शेयर शॉर्ट सेल किए हैं और उसको एक तरह से लोगों का ये पूरा बाजार को जो हिलाया, तो उनके ऊपर भी कार्रवाई होनी चाहिए। हरीश साल्वे ने आगे कहा कि हमें अपने बाजार में एक उदाहरण स्थापित करना चाहिए। सबसे पहले अगर कोई रिपोर्ट जो उसे सेबी के पास या कॉर्पोरेट मामलों के मंत्रालय के पास जाना चाहिए, ऐसे मामले की जांच करेंगे, निपटेंगे। लेकिन अगर आप कंपनियों पर हमला करने के लिए इस तरह की रिपोर्ट का उपयोग करने जा रहे हैं तो सेबी चुप नहीं बैठेगा। वे उन लोगों पर कार्रवाई करेंगे जो पैसे के दम पर बाजार की अस्थिरता का फायदा उठा रहे हैं, मिडिल क्लास के लोगों को निवे-, जो निवेशक है उनको नुकसान पहुँचा रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हो कि हरीश साल्वे ने बहुत बड़ा इल्जाम लगाया। उनका कहना है कि ये एक तरह से बहुत सोची समझी रणनीति के तहत अदानी ग्रुप के ऊपर हमला किया गया और शेयरों की प्राइस को गिराया गया और बहुत जबर-, जबरदस्त इसमें प्रॉफिट कमाया गया। तो जो लोग इसमें शामिल हैं, जिन्होंने ये पूरा मामला किया, उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए सेबी की तरफ से। तो ये आप समझ ही सकते हो कि बहुत बड़ा यहाँ पे एक आने वाले समय में एक खुलासा होने जा रहा है कि भाई ये जो पूरा मामला बना ये जानबूझ के किया गया था, क्योंकि जो कहा जा रहा है कि अदानी ग्रुप को हवा हवाई नहीं है, बहुत पुरानी कंपनी और बहुत सारा इनका ज़मीन पे बिजनेस है, उसके बावजूद भी इस तरह से मामला बिगाड़ा गया। लेकिन उसके बाद भी देखें तो जो एक बाउंस बैक देखने को मिला, ये वाकई में समझ में आ रहा है कि ये जानबूझ के किया गया खेल है। अब अदानी ग्रुप अपनी इमेज को फिर से लाने के लिए सात से लेकर पंद्रह मार्च के बीच में रोड शो करने जा रहे हैं। आप देख सकते हो लंदन, दुबई और अमेरिका में रोड शो होंगे और इन रोड शो के माध्यम से फिर से लोगों के अंदर भरोसा स्थापित करने की कोशिश की जाएगी। अब यहाँ पे देख सकते हो कि जो जी की जो ग्रुप है उन्होंने 15,446 करोड़ रुपीज़ के जो ब्लॉक डील में शेयर खरीदे प्रमोटर कोटे से, उसे एक बड़ी रकम मिली है अदानी ग्रुप को, जिससे वो अपने पुराने जो डेट है जो उन्होंने बॉन्ड्स के माध्यम से डेट लिए उनको क्लियर कर सकता है और काफ़ी बड़ी राहत मिली है। यहाँ पे जो सबसे बड़ा एक माइलस्टोन अचीवमेंट हुआ है अदानी ग्रुप के लिए, पिछले सात महीनों में पहली बार एक दिन में उनका मार्केट कैप 68,000 करोड़ रुपीज़ बढ़ गया। ये बहुत बड़ा अचीवमेंट एक तरह से अदानी ग्रुप के लिए। और आप देखें तो जो भारी लॉस हो रहा था निवेश को उसमें भी ब्रेक लगा है, 1.72 लाख रुपए तक पहुंचा मार्केट कैप। और आप देखें तो इससे पहले 1 अगस्त 2022 को ऐसी जंप देखने को मिली, उसके बाद में मार्केट कैप में भारी इजाफा हुआ है अदानी ग्रुप के।
अब यहाँ पे देख सकते हो कि जिस तरह से तेज़ी का माहौल तो बना हुआ, लेकिन यूरोपियन जो ई एस जी फंड्स है वो Adani ग्रुप के शेयर लगातार बेच चुके हैं और काफ़ी अपनी वहाँ पे पोर्टफोलियो खाली कर चुके हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो नॉर्वे का जो ला, जो लार्जेस्ट पेंशन फंड है के एल पी, उसने काफ़ी ज़्यादा शेयर बेचे और जैसे माहौल हिंडनबर्ग का निकल के आया उसके बाद में यहाँ पे लगातार उन्होंने अपने शेयर बेच के अपनी पोजीशन को कम किया है। तो यहाँ पे तो आप समझ सकते हो कि कुछ निगेटिव खबरें अभी भी निकल के आ रहे हैं, क्योंकि इकरा ने यहाँ पे रेटिंग को डाउन किया है, कुछ बड़े फंड हाउस ने रेट अपनी यहाँ पे सेलिंग भी की है शेयर, लेकिन जो सबसे बड़ा सपोर्ट मिला है वो है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व पीएम ने यहाँ पे सपोर्ट किया Adani ग्रुप का और उनके हिसाब से उन्होंने काफ़ी बड़ी तारीफ भी की है। इसके अलावा जो सीनियर एडवोकेट है हरवीश साल्वे, उन्होंने एक तरह से देखे तो बड़ा हमला किया हिंडनबर्ग के ऊपर और इस पूरे मामले की जांच होनी चाहिए कि उन्होंने किस तरह से लोगों को नुकसान भी पहुंचाया और पूरे ग्रुप को नुकसान पहुंचाया। तो ये बहुत सारी बातें जो आगे जाके क्लियर होगी। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर वगैरह ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.